Hello everyone, welcome to tech sharmit. आज के सेशन में हम ls से रिलेटेड एक और कमांड का वेरिएशन देखेंगे कि किस तरह से हम ls hyphen L T R command को यूज़ करते हैं। इस कमांड को समझने के लिए हम क्या-क्या करेंगे, सबसे पहले मैं Qshell पे आपको इस कमांड को रन करके दिखाऊंगा और उससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि इसका एक्चुअल में, अ, क्या नीड रहता है, है ना, कब हम इसको यूज़ करते हैं। साथ में हम कंपेयर करेंगे L S hyphen L T और L S hyphen L T R को। इन कमांड्स को सेपरेटली समझने का पर्पस बस इतना है कि हमें एक एक कमांड के बारे में पूरी क्लैरिटी होनी चाहिए कौन सी कमांड कब यूज़ करनी चाहिए, क्योंकि अभी तो क्या है हम पढ़ लेते हैं, जब कोई डॉक पढ़ते हैं तो हमारे को कमांड ध्यान रहता है, बट एक्चुअल में क्या होता है जब उसको किसी प्रोजेक्ट सिनेरियो की टाइम पे यूज़ करना होता है तो वो चीज़, अ, माइंड में क्लिक नहीं करती, तो वो हमारे दिमाग में क्लिक करे उस करेक्ट टाइम पे, इसके लिए इनको हम सेपरेटली समझ रहे हैं, साथ में कंपैरिजन भी देख रहे हैं, जिससे क्या होगा जब आप एक बार भी अगर आपने ये सेशन कंप्लीट कर लिया तो उसके बाद में इस तरह का सिनेरियो, क्योंकि हम यहाँ पे सिनेरियो के बेसिस पे डिस्कस कर रहे हैं, तो फिर वो सिनेरियो क्लिक करेगा, है ना। अभी कमांड क्या होता है उस टाइम पे ध्यान नहीं आती कि हाँ ये कमांड भी हमने पढ़ी थी, बट अगर आपको सिनेरियो क्लियर हो गया कि हाँ इस तरह की कंडीशंस में हम यूज़ करा करते हैं, तो फिर आपको उस कंडीशन में अपने आप वो कमांड क्लिक कर जाएगा। ठीक है, तो हम सिनेरियो के कुछ एग्जांपल्स भी देखेंगे, कंपैरिजन भी करेंगे, और फिर लास्ट में जब Qshell पे हम इसको कंफर्टेबल हो जाएंगे इस कमांड को लेकर, तब हम इसको देखेंगे कि कैसे हम हमारे प्रोग्राम में इसको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ठीक है, तो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले मैं QSH लिखता हूँ और QSH लिखने के बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे L S hyphen L T R। ठीक है, L S hyphen L T R। अब ये कमांड क्या करता है, ये आपको लिस्ट डाउन करता है फाइल्स और directories को एक लॉन्ग फॉर्मेट के बेसिस पे, ऑन द बेसिस, uh, सॉर्ट भी करेगा बट रिवर्स ऑर्डर में। ठीक है, तो अगर आपने प्रीवियस सेशन देखा हो, लास्ट सेशन देखा हो, तो वहाँ भी हमने अपने ls वाली जो file लिस्ट थी उसको सॉर्ट कराया था, बट सिर्फ टाइम के बेसिस पे, वहाँ पे कोई रिवर्स नहीं था। यहाँ भी टाइम के बेसिस पे होगा, बट यहाँ पे हमने आर लिखा हुआ है। तो आर क्या मतलब होता है, रिवर्स्ड। तो जब रिवर्स्ड वे में आप किसी चीज़ को सॉर्ट करोगे तो क्या होगा, आपकी जो ओल्डेस्ट file है वो बाद में आएगी और जो न्यूएस्ट file है वो पहले आएगी। सॉरी, रिवर्स के केस में न्यूएस्ट file बाद में आएगी और ओल्डेस्ट file जो है वो पहले आएगी। तो यही डिफरेंस रहेगा हमारा इस कमांड के अंदर। तो यहाँ पे करते हैं ls का मतलब क्या हो गया, list down of files and directories. L मतलब हो गया लॉन्ग फॉर्मेट, T हो गया on the basis of time but in reverse order, तो R हो गया रिवर्स ऑर्डर। तो यहाँ पे करते हैं एंटर। जैसे ही आप एंटर हिट करोगे तो ये देखो अभी क्या हो गया, अपने पास डेटा आ गया।
इस बार पहली file क्या, directory क्या आ रही है हमारे पास, आ रही है directory 1 जो मे 9 को क्रिएट हुआ था। और अगर स्क्रॉल डाउन करके लास्ट वाला देखोगे तो क्या आ रहा है, टेस्टिंग file जिसका टाइम क्या है फैब 12 521। तो यही डिफरेंस रहता है हमारे इस कमांड में। अब क्वेश्चन आता है कि इसको हम यूज़ क्यों करें, कौन सी ऐसी कंडीशन है जब हमारे को ये यूज़ करना चाहिए, है ना। जिन्होंने पहला सेशन देखा उनको और भी अच्छे से ये चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, क्योंकि वो एक कॉन्सेप्ट ऑलरेडी समझ के आए हैं L S hyphen L T वाला, और उससे पहले भी हमने ls से रिलेटेड बहुत सारे पार्ट कवर किए थे। तो अगर आपने वो नहीं देखा तो आप पहले वो वॉक थ्रू कर लो, जिससे थोड़ा और भी ईजी होगा आपको ये समझने में, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, हमने L S hyphen L T R command तो हिट कर दिया, बट इसको समझेंगे कि क्यों यूज़ करना होता है, किस कंडीशन में हमें यूज़ करना होता है। तो अब आप एक सिनेरियो अज्यूम करो कि आप किसी प्रोजेक्ट में वर्क कर रहे हो, ठीक है। अभी हमारे पास बस इतने से फाइल्स और directories है, बट उस प्रोजेक्ट में मान लो 500 से भी ज़्यादा फाइल्स और directories आपके सिस्टम पे अवेलेबल है। और अब आपको कोई कहता है कि आपको भाई फाइल्स और directories को लिस्ट डाउन करना है, लॉन्ग फॉर्मेट में करना है, बट मैं ये देखना चाहता हूँ कि कौन सी फाइल्स हैं जो बहुत पहले क्रिएट हुई थी, ओल्ड file कौन सी है, ओल्ड directories कौन सी है। और या फिर आपको ऐसे टास्क दिया जाता है कि लिस्ट डाउन करो फाइल्स और directories को, ला, लास्ट फिफ्टी, लास्ट ओल्डेस्ट 5 directories को या फाइल्स को। तो उस केस में हम क्या करेंगे, उस केस में हम इस कमांड का यूज़ करेंगे। क्यों? क्योंकि जैसे ही आप L S hyphen L T R run करोगे तो आपको डेटा मिलेगा रिवर्स ऑर्डर में। रिवर्स ऑर्डर जैसे ही आ जाता है तो वहाँ पे आपको ओल्डेस्ट file पहले मिलेगी और न्यूएस्ट file बाद में मिलेगी। तो कितना बड़ा प्रॉब्लम हमारा इससे सॉल्व हो गया कि जो चीज़ पहले हमें अवेलेबल नहीं हो रही थी वो अब इस कमांड से अवेलेबल होगी। तो अब हमारे पास क्या है, दोनों ऑप्शन इनेबल हो गए। अगर हमसे कोई न्यू file मांगता है तो हम क्या यूज़ करेंगे, L S hyphen L T, जो हमने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था। बट अगर आपसे कोई ओल्डेस्ट file मांगता है तो हम क्या यूज़ करेंगे, L S hyphen L T R. तो दोनों चीज़ों में हमारी क्लैरिटी आ गई कि हाँ ये कमांड कब यूज़ होगी और वो कमांड कब यूज़ होगी, ठीक है। तो अब इसको कैसे यूज़ करते हैं ये हमने देख लिया है ना। बट इंटरव्यूज में कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है, इसी चीज़ को आपसे थोड़ा सा घुमा के भी पूछा जा सकता है, तो वो भी हम एक बार देख लेते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोग कोई इंटरव्यूज की प्रिपरेशन कर रहे हो, और ये सिर्फ ibmi के लिए नहीं है, हो सकता है आप लाइनक्स सिस्टम पे भी बात करो तो भी आपको इसी तरह से ये कमांड्स यूज़ करनी होंगे, क्योंकि वहाँ भी सेम ही रन होता है लाइनक्स पे, है ना। तो यहाँ पे लिखेंगे ls हाइफन, अब यहाँ लिखते हैं हम L L T and L S hyphen L T R. तो ये दो कमांड हमारे पास आ गई, L S hyphen L T और L S hyphen L T R. अब इसका क्वेश्चन कैसे घुमा के पूछा जा सकता है कि what is the difference between L S hyphen L T R and L S hyphen L T. तो आप इसको हमेशा आंसर को कैसे करोगे, ब्रेक डाउन करके। तो आप स्टार्ट करोगे ls से। ls क्या करता है, लिस्ट डाउन करता है फाइल्स और directories को।
हाइफन एल क्या करता है, हाइफन एल उन सबको लॉन्ग फॉर्मेट में शो करता है। लॉन्ग फॉर्मेट क्या होता है, जहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इस चीज़ को, जहाँ पे आपको फाइल्स की परमिशंस, file की परमिशंस वगैरह मिल जाती है, टाइप मिल जाता है, नंबर ऑफ हार्ड लिंक मिलता है, यूज़र ग्रुप मिल जाता है, साइज़ मिल जाता है, मॉडिफिकेशन डेट टाइम मिलता है, और file और file के एक्सटेंशन मिल जाता है। ठीक है, तो ये क्या हो गया, ये हमारा हो गया list of files and directory in long format on the basis of time. तो यहाँ पे किससे कर रहे हैं अपन सॉर्ट, टाइम के बेसिस पे। ठीक है, तो ये ये डेफिनेशन आप किसके लिए दोगे, L S hyphen L T के लिए, जो हमने लास्ट सेशन में देखा था। अब अगर आपसे कोई पूछता है L S hyphen L T R में को कैसे एक्सप्लेन करोगे, तो सिंपल वही है, यहाँ तक तो वही पार्ट है, आप देखोगे बिल्कुल एज इट इज ही है। तो वही आप रिपीट करोगे कि ls में क्या होता है, लिस्ट डाउन होती है फाइल्स और डायरेक्टरीज जो लॉन्ग फॉर्मेट में होती है, टाइम के बेसिस पर सॉर्टेड होती है, बट आर भी होता है। तो आर क्या होता है, आर का मतलब होता है रिवर्स्ड ऑर्डर। तो जब भी आप किसी चीज़ को रिवर्स्ड ऑर्डर में रखोगे तो ऑब्वियसली वो जो ओल्डेस्ट चीज़ है उसको पहले शो करेगी, जो न्यूएस्ट चीज़ है उसको बाद में शो करेगी। तो यही हमारा डिफरेंस रहता है L S hyphen L T और L S hyphen L T R के अंदर। ठीक है, तो इस तरह से आपको इसका आंसर देना है। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको जब भी कमांड रखनी है तो स्पेस नहीं रखना। अगर जैसे मैं इस तरह से लिखूंगा एल टी आर तो ये एरर देगा, क्योंकि ये कोई कमांड ही नहीं है। आपको क्या लिखना पड़ेगा, L S space hyphen L T R, और फिर आप एंटर हिट करोगे तो आपको प्रॉपर डेटा मिलेगा। और इसमें अगर आपसे कोई देखता है, कोई बोलता है, तो आपको क्या मिलेगा, ओल्डेस्ट फाइल्स और डायरेक्टरीज पहले मिलेंगे और न्यूएस्ट वाले बाद में मिलेंगे। तो यही एक डिफरेंस रहता है एल टी आर और एल टी के अंदर। ठीक है, ये सब कमांड्स हो सकता है अभी आप इसको कई प्रोजेक्ट्स वगैरह में इतना यूज़ नहीं कर रहे हो, बट आप सबको ये पता होना चाहिए, क्योंकि कंडीशंस कभी भी आपको ऐसी मिल सकती है जहाँ आपको ये डेटा और ये जो भी है ना, आप देखना ये चीज़ें आपको एनालिसिस में ज़्यादा हेल्प करेगी। डेवलपमेंट तो ठीक है कोई भी कर लेता है, बट एक्चुअल जब आप एनालिसिस करोगे तो उस टाइम पे आपको ये सब ट्रिक्स पता होनी चाहिए, जिससे आपको बहुत कम टाइम में सारा काम कंप्लीट हो सकता है। हमने हमने इसका आउट file बनाना भी देखा था, तो आप चाहो तो इसकी आउट file भी क्रिएट कर सकते हो, आउट file क्रिएट करके भी किसी को शेयर कर सकते हो। अगर आपसे कोई बोलता है कि मुझे ओल्डेस्ट file का डेटा चाहिए पहले और न्यूएस्ट का बाद में, तो आप एल टी आर लगा के एक आउट file बना लोगे और एल टी आर को फिर उसको शेयर कर दोगे, जो आउट file है उसको शेयर कर दोगे। ठीक है, और न्यू वाला बोलता है तो एल टी के अकॉर्डिंग डेटा लगा निकाल के उसको शेयर कर दोगे। ठीक है, तो ऐसे हमारा ये यूज़ होता है। अब बैक करते हैं और फटाफट से देख लेते हैं प्रोग्राम में कैसे यूज होगा। प्रोग्राम में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है, कमांड में ही चेंज रहेगा। तो प्रोग्राम क्या है, C L program to get long format list oldest first. अब इस केस में ओल्डेस्ट फर्स्ट आएगा, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले वेरिएबल डिक्लेयर करना है, डी से लिख के आपको एफ फोर प्रेस करना है। यहाँ वेरिएबल का नेम, टाइप आ जाएगा कैरेक्टर, स्टोरेज आ जाएगा ऑटो, लेंथ आ जाएगा 256। बेसिक्स अगर नहीं पता है तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा प्रीवियस सेशन चेक करो, वहाँ पे ये सब चीज़ें बहुत डिटेल में समझाया हुआ है, तो वहाँ से आपको इसकी हेल्प मिलेगी। अभी हम मेनली फोकस Qshell पे ही कर रहे हैं, तो यहाँ पे करेंगे एंटर।
फिर आपको सी एच जी वाई से कमांड बनानी है तो सी एच जी वाई लिखा, वेरिएबल का नेम आ गया कमांड, और कमांड में आ गया L S hyphen L T R. Space का ध्यान रखना है, अगर स्पेस नहीं होगा तो वो एरर देगा। सिंपली एंटर हिट करना है और अब आप करना है स्टार्ट Qshell, तो S T R Q S H लिख के एफ फोर करना है, वेरिएबल का नेम, और ये आपका कमांड एग्जीक्यूट कर देगा। प्रोग्राम रेडी है, सिंपल जाओ कंपाइल करो और कॉल करो। जैसे ही कॉल करोगे तो सेम आउटपुट आपको यहाँ भी मिलेगा, क्योंकि कमांड तो वही रन कर रहे हैं हम, है ना। तो ये देखो ओल्डेस्ट पहले आ गया, ये सब ओल्डेस्ट है, ये सबसे ओल्डेस्ट है, फिर उससे ओल्डेस्ट, फिर उससे ओल्डेस्ट, इस इस तरीके से चल रहा है। फिर लास्ट में न्यूएस्ट आ जाएगा जो रिसेंट है, ठीक है। तो एक तरह से कमांड तो वही रन कर रहे हैं हम, है ना, L S hyphen L T R वही Qshell पर। बस ये हमने एक वे देखा कि कैसे C L L E program के थ्रू रन होता है। और ये ये भी सिचुएशंस होती हैं जब आपको सी एल, क्योंकि हम सी सी एल की सीक्वेंस ये देख रहे हैं, cl programming देख रहे हैं, तो वहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि कैसे लिस्ट होती है Qshell से कमांड, Qshell command के थ्रू ls की लिस्ट। ओके, तो हाँ, इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.